इतिहास की दिलचस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें Live History India.
अरावली के पहाड़ों में बना बूंदी किला भारत के सबसे खूबसूरत किलों में से एक है। ये निशानी है उन हाड़ा चौहान शासकों की जिन्होंने बूंदी पर 600 सालों तक राज किया। आइए जानते हैं बूंदी रियासत की कहानी।
मध्ययुगीन भारत की अगर हम बात करें तो you know हमें काफ़ी रेफरेंस मिलता है एक बहुत बड़े जंगल ट्रैक्ट के बारे में, जिसे हम दंडकारण्य या गोंडवाना कहते हैं। ये जंगल स्ट्रेच हुआ करता था बंगाल से लेकर आंध्र और महाराष्ट्र तक, और यहाँ पर गोंड ट्राइब्स रहा करते थे और यहाँ पर गोंड राजा राज किया करते थे। उसी समय you know इस ये बात you know ज़्यादा लोग को पता नहीं है कि और एक बड़ा जंगल ट्रैक हुआ करता था जो ठाणे से लेकर, महाराष्ट्र के ठाणे से लेकर अलवर तक एक ऐसे स्ट्रेट लाइन में फैला हुआ था, जो पूरा जो गुजरात का ट्रैक है और you know Udaipur, Udaipur से ऊपर ये बूंदी, kota और अलवर तक। और यहाँ पर मीना ट्राइब रहा करता था और यहाँ पर मीना राजाओं का राज था। बूंदी का इतिहास समझने के लिए हमें इसकी जियोग्राफिकल और स्ट्रेटेजिक लोकेशन समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये जो एरिया है वो you know जो rajasthan, जो उत्तरी rajasthan है वो और मालवा प्लेटो इसके बीच में आता है और ये एक जैसे you know strategic passes हैं जो यहाँ पर बने हुए हैं और इसी को डोमिनेट करता हुआ Bundi Ka Kila है जो भारत के सबसे स्पेक्टेकुलर किलों में से एक है। आप बूंदी जाते हैं तो आपको you know अब आपका फर्स्ट रिएक्शन होता है वाओ। तो ये एक किला इस स्ट्रेटेजिक पास को डोमिनेट करता हुआ ये बना हुआ है। और मध्ययुगीन भारत में जो जो मालवा है और जो उत्तर rajasthan है उससे उ, उसके बीच में जो भी व्यापार होता था, जो भी सेनाएँ ऊपर नीचे जाती थी, वो इसी रूट से गुजरती थी। उस समय यहाँ पर मीना राजाओं का राज हुआ करता था। हम जब rajasthan के इतिहास की बात करते हैं तो you know राजपूत राजवंशों और you know राज परिवार रियासतों की बात होती है। अनफॉर्चुनेटली जो मीनाओं के राज्य rajasthan में जो हुआ करते थे उस पर इतना रिसर्च नहीं हुआ है। इन कॉन्ट्रास्ट की जो गोंड राजा है सेंट्रल इंडिया के, उन पर, उनके राज्यों पर रिसर्च हुआ है। पर हमें ये संदर्भ मिलता है कि एक मीना राजा यहाँ पर हुआ करते थे, bunda meena के नाम से, और उनका एक फोर्टिफिकेशन, एक छोटा सा किला यहाँ पर हुआ करता था। और इस जो ये जो एग्जैक्ट एरिया है उसे बूंदा का नाल या जिसका मतलब है बूंदा का एक स्ट्रेटेजिक पास उसे कहा जाता था, और उसी के नाम से बूंदी ये नाम पड़ा।
उसके बाद हमें संदर्भ मिलता है jaita meena करके यहाँ पर राजा थे, जिन्होंने जैता सागर करके जो एक लेक है, अगर आप बूंदी में जाएं और वो किले के नीचे एक आपको लेक दिखेगा, उसे jaita meena राजाओं ने बनवाया था। तेरहवीं शताब्दी में इस एरिया पर हाड़ा चौहान राज परिवार का राज हुआ। हम ये देखते हैं कि you know around इसी टाइम पर जो you know काफ़ी बाकी के जो मीना राज्य थे वो भी you know Rajput राज परिवारों का वहाँ पर राज हुआ। तो इसी तरह राव देवा जो हाड़ा चौहान राज परिवार के थे वहाँ वो यहाँ पर राज करने लगे। तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में जो बूंदी था उसका स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंट तो था, बट जो राज था वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं था। वो ट्रिब्यूट दिया करते थे जो चित्तौड़ के महाराणा थे उनको, और बूंदी का जो राज्य है वो चित्तौड़ के महाराणाओं के ही अधीन था। अराउंड 1569 में जो बूंदी के राव थे, आई I mean mean, उनका खिताब राव का था, सुरजन सिंह, वो रणथंबोर के किले के गवर्नर थे ऑन बिहाफ ऑफ चित्तौड़ के महाराणा है उनके बिहाफ पर। और रणथंबोर का जो किला था वो बहुत ही उस समय महत्वपूर्ण था, जो बूंदी के उत्तर में स्थित था, और बादशाह अकबर को उसे कैप्चर करना था। और नेगोशिएशंस के द्वारा और काफ़ी जद्दोजहद के बाद बादशाह अकबर ने रणथंबोर को एक नेगोशिएटेड सेटलमेंट के साथ कैप्चर किया। और उसी के साथ उन्होंने जो राव सुरजन सिंह है, उन्होंने ये जो नेगोशिएशंस इतने अच्छे से लिए थे, उन्हें राव राजा का खिताब उन्हें दिया गया। इसके बाद जो बूंदी के जो राव राजा है वो मुगल जो सेना है उस उसमें भर्ती हो गए और मुगल साम्राज्य का वो पार्ट हो गए। वो अपना बूंदी में राज चलाते थे, बट मुगलों को भी जो उनके कैंपेन से उनमें सहायता करते थे। बादशाह अकबर के उत्तराधिकारी है जहांगीर, उनके समय में जो बूंदी और kota ये जो दो राज थे, जो हाड़ाओं का, हाड़ा चौहानों का राज था, वो उनके दो विभाजन हुए। वेर एक भाई को बूंदी दिया गया और एक भाई को kota दिया गया, और इसी समय से बूंदी और kota ये दो सेपरेट राज बन गए यहाँ पर। इसी समय में यहाँ पर राव राजा अनिरुद्ध सिंह का राज हुआ, और उनका जो राज इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर अगर आप आज बूंदी में जाओ तो आपको बहुत दो इम्पोर्टेंट मॉन्यूमेंट्स यहाँ पे दिखेंगे। एक है चौरासी खंभों वाली छतरी जो राव राजा अनिरुद्ध सिंह ने अपनी दाई के लिए बनवाई थी, और ये एक बहुत ही यूनिक और इंटरेस्टिंग मॉन्यूमेंट है rajasthan का। और दूसरी है बाउली, रानी जी की बाउली जो अनिरुद्ध सिंह के पत्नी ने बनवाई थी। तो उनके राज की ये दो बहुत ही खूबसूरत मॉन्यूमेंट्स अगर आप बूंदी जाएं तो आप देख सकते हैं। बादशाह शाहजहां के काल में बूंदी राज परिवार का मुगल दरबार में बहुत ही ज़्यादा महत्व था। इस बात से हम ये देख सकते हैं कि जो राव छत्रसाल थे बूंदी के, वो दिल्ली के गवर्नर थे और you know to imagine करना कि एक राजपूत प्रिंस उन्हें शाहजहानाबाद का गवर्नर बनाया जाए, ये एक बहुत ही इनक्रेडिबल बात है। इतना ही नहीं, राव छत्रसाल दारा शिकोह जो बादशाह शाहजहां के फेवरेट सुपुत्र थे और जहानारा बेगम, उनके बहुत ही करीबी माने जाते थे। और फिर बाद में हम देखते हैं कि जब बादशाह शाहजहां की तबीयत खराब होने लगी और उनके बेटों में तख्त के लिए जंग शुरू हुआ, तो एक बहुत ही बड़ी और निर्णायक जंग हुई थी दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में, जिसे बैटल ऑफ सामूगढ़ कहा जाता है, 1658 में हुई थी। और ये जंग हुई थी अराउंड आगरा से 10 किलोमीटर दूर। तो इस जंग में राव छत्रसाल ऑफ बूंदी ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल दारा शिकोह के साइड में प्ले किया था। अनफॉर्चुनेटली हार हुई, बट बट हम अगर देखें तो बाद में भी जो हाड़ा चौहान राजा है उन्होंने मुगल कोर्ट में उनका ताल्लुक उनका रहा। सन 1707 में जब बादशाह औरंगजेब का निधन हुआ और उनके बेटों में जब जंग शुरू हुई, तब भी बूंदी के राजाओं ने अलग अलग you know Bahadur Shah the first और प्रिंस आजम ऐसे अलग अलग उनके बेटों को सहायता की थी एंड ऑल। सन 1707 में बादशाह औरंगजेब के निधन के बाद जब मुगल साम्राज्य का पतन शुरू हुआ, उसी समय जो मराठों की ताकत थी वो बढ़ने लगी थी और धीरे धीरे मराठों की फौजें जैसे सिंधिया, होलकर, पेशवा बाजीराव, ये मालवा you know उन्होंने मालवा पर कब्जा कर लिया और उत्तर भारत में उनके अटैक्स बढ़ने लगे। अनफॉर्चुनेटली you know Bundi का जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन था उसकी वजह से बूंदी मराठा अटैक्स के लिए एक फ्रंटियर लोकेशन था और पूरी जो 18वीं शताब्दी है उसमें बूंदी का बहुत नुकसान हुआ, बिकॉज हर कुछ सालों के बाद एक मराठा मराठा अटैक हुआ होता था, जंग होती थी और पूरा अगर आप देखें you know from 1707 to 1818 Bundi का इतिहास देखें तो उसमें सिर्फ अटैक्स, लड़ाइयाँ, अटैक्स, लड़ाइयाँ वही है। और इसी के कारण सन 1818 में अंग्रेजों के साथ जब ट्रीटी हुई तो बूंदी के इतिहास का एक नया फेज शुरू हुआ। ये समय था पीस का यहाँ पे अटैक्स नहीं होते थे। उस समय बूंदी के जो राजा थे उन्होंने पेंटिंग, आर्ट, आर्किटेक्चर उसको बहुत बढ़ावा दिया। और अगर आप जो बूंदी का पैलेस देखें, जो garh palace जिसे कहते हैं, वहाँ के पेंटिंग्स आई थिंक rajasthan के और इनफैक्ट भारत के सबसे खूबसूरत पेंटिंग्स में से एक है। और जो बूंदी स्कूल ऑफ पेंटिंग है उस समय उसका नाम पूरे देश में और आई मीन इनफैक्ट आज तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसका नाम है, पर उस समय वहाँ के पेंटिंग्स का पूरे देश में नाम था। और जो बूंदी के राव थे उन्होंने एक बहुत खूबसूरत महल भी बनाया था जिसे सुख महल कहते हैं, और जहाँ पर रुडियार्ड किपलिंग आकर रुके थे और जो अंग्रेज़ जो ऑफिसर्स हैं उन्हें आकर you know रुकना बहुत पसंद था। और एक फेरी टेल, जिसे हम फेरी टेल महल बोलते हैं कि एक लेक के बिल्कुल बगल में ये खूबसूरत पवेलियन है। तो जो अंग्रेज़ों के काल में यहाँ पर काफ़ी अंग्रेज़ टूरिस्ट्स बूंदी आते थे, बिकॉज इवन आज अगर आप देखें तो पहाड़ है, किला है, ये लेक पे बने हुए महल है, तो एक फेरी टेल जिसे हम कहते हैं एक जगह हुआ करती थी। अनफॉर्चुनेटली यहाँ की जनता के you know जनता के लिए it was not a fairy tale, क्योंकि यहाँ पर इतना विकास नहीं हुआ। आई I mean mean, अगर आप इवन जो उसका नेबरिंग राज है kota या झालावाड़, इन राज्यों को देखें, उस समय बूंदी बहुत ही पिछड़ा हुआ राज्य हुआ करता था। और यहाँ पर राम सिंह का राज हुआ, यहाँ पर राव रघुबीर सिंह का राज हुआ, और आखिरी जो यहाँ के राजा थे वो थे राव राजा बहादुर सिंह। 1947 में जब बूंदी भारत का एक अंग बना, उसके बाद यहाँ के जो राव है वो ज़्यादातर समय लंदन में ही रहते थे। ब्रिटिश राज परिवार के वो बहुत करीबी थे। इनफैक्ट जब क्वीन एलिजाबेथ द सेकेंड और प्रिंस फिलिप की शादी हुई थी, वो एक स्पेशल गेस्ट थे और लंदन में ही रहे, वो भारत में ज़्यादा समय उन्होंने नहीं बिताया। राव राजा बहादुर सिंह थे, उनके जो बेटे थे उनकी कोई औलाद नहीं थी और अनफॉर्चुनेटली आज बूंदी राज परिवार ख़त्म हो चुका है। बूंदी का जो किला है वो अभी एक लीगल डिस्प्यूट के अंडर है और इसकी वजह से you know यहाँ पे रख रखाव नहीं हुआ है। होपफुली you know ये इतना खूबसूरत किला है कि होपफुली you know इसका मरम्मत हो, इसका रेस्टोरेशन हो और लोग आकर uh, देखें और इसे सराहें। बूंदी के बारे में uh, एक ब्रिटिश राइटर ने लिखा है और जिससे हम भी पूरी तरह सहमत है, डिलिशियसली बिहाइंड द टाइम्स। आज भी अगर आप बूंदी जाते हैं, जो पुराना एरिया है, तो आपको ऐसा लगता है कि आप 1940s के rajasthan में आए हो। तो एक जैसे आप you know बूंदी अगर आप आप जाते हो तो आपको एक लगता है कि एक टाइम मशीन में आप समय के पीछे जा रहे हो, और यही बूंदी का एक चार्म है। तो ये थी कहानी बूंदी रियासत की।